हेलो बच्चों, मेरा नाम रितु मिश्रा। आज मैं आपको Hindi vyakaran vyom class fifth chapter three chapter three का नाम है शब्द विचार। तो बेटा आपने अपने प्रीवियस वीडियो में इस चैप्टर को आपने रीड करना स्टार्ट किया है। तो आइए हम स्टार्ट किए चैप्टर की आगे पार्ट टू पढ़ते हैं। तो बेटा आपने ये तद्भव तत्सम शब्दों को उस दिन आ, मतलब कि प्रीवियस वीडियो में आपने रीड किया था। आइए हम आगे चलते हैं। यानी ये हमारा देश शब्द, विदेशी शब्द, आपने पढ़ा कि शब्दों के जो भेद होते हैं वो चार तरीके से, ठीक है। तो आपने उत्पत्ति के आधार पे पढ़े हुए थे, आप उत्पत्ति के आधार पे पढ़े थे। तो उत्पत्ति के आधार पे जो भेद है बेटा वो आपके कौन कौन से हैं, यानी तत्सम, तद्भव, देश, विदेशी, या आपके जो है ये उत्पत्ति के आधार पे हैं। आइए हम दूसरा पढ़ेंगे बनावट के आधार पे। तो बनावट के आधार पे शब्द जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। तो रूढ़ शब्द क्या होता है, यानी ऐसे शब्द जिनके टुकड़े करने पर उनका कोई अर्थ नहीं निकलता है वो रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जैसे हमने कह दिया फल, पानी, यानी फ को अलग कर देंगे, ल को अलग कर देंगे तो ना तो फ का अर्थ निकल रहा है और ना ही ल का अर्थ निकल रहा है। लेकिन जब हम दोनों को ऐड कर देते हैं तो एक अर्थ निकल रहा है फल। अब हमारा है अगला यौगिक शब्द। यौगिक शब्द क्या होता है, जिसके सार्थक शब्द के योग से कोई शब्द ना बने, यानी उसका कोई अर्थ, ये देखिए आपका है ना, दो सार्थक शब्दों के योग से बनने वाले शब्द यौगिक शब्द कहलाते हैं। आपका यहाँ दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन दो सार्थक शब्दों की बात हो रही है। तो यहाँ पे देखिए अभी यहाँ पे क्या थे, वर्ड की बात हो रही थी और यहाँ पे बात हो रही है आपके शब्दों की हो रही है, यानी दो सार्थक शब्दों के योग से बनने वाले शब्द यौगिक शब्द कहलाते हैं। जैसे है जल प्लस वायु, तो जल का भी अर्थ निकल रहा है और वायु का भी अर्थ निकल रहा है। पाठशाला, यानी पाठ का भी अर्थ निकल रहा है और शाला का भी अर्थ निकल रहा है। यानी देखिए रूढ़ शब्दों में आपके क्या, तो बेटा रूढ़ शब्द में क्या थे, आपके वर्डों को अलग करके अर्थ निकाले जा रहे थे, लेकिन आपके यौगिक शब्द में क्या है, शब्दों को अलग करके अर्थ निकाला जा रहा है। अब आ रहा है योग रूढ़ शब्द। ऐसे शब्द जो यौगिक तो हो पर उनका प्रयोग किसी विशेष अर्थ में ही होता है, जैसे योग रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जैसे नीलकंठ, नीलकंठ ऐसा शब्द है जिसका किसी विशेष अर्थ में ही प्रयोग होता है।
दशानन हुआ, इस तरह का है। अगला है हमारा प्रयोग के आधार पे। तो प्रयोग के आधार पे शब्द दो प्रकार के होते हैं, एक होता है विकारी, दूसरा होता है अविकारी। विकारी क्या होता है? ऐसे शब्द जिनमें लिंग, वचन और कारक के कारण परिवर्तन आ जाता है, विकारी शब्द कहलाते हैं। विकारी शब्द चार प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। ये आपकी बुक में राइट हुआ है बेटा, और आप इस बुक को अच्छे से रीड करेंगे। तो ये देखिए विकारी शब्द क्या होता है और परिवर्तित रूप क्या होता है। जैसे बालक है तो बालक की एक संज्ञा है, ठीक है। संज्ञा का अर्थ क्या होता है बेटा? कि जब किसी का नाम लिया जाए तो संज्ञा का ही नाम होता है, ठीक है। हमारे संसार में ऐसी कोई वस्तु जिसके नाम ना हो, यानी प्रत्येक वस्तु में क्या है? संज्ञा है। जैसे बाल, बालिका, बालिकाओं, बालकों, यानी एक ये बालक जो है ये विकारी शब्द है और एक ही शब्द से देखिए इधर क्या हुए हैं, परिवर्तन कर दिए गए इसके रूपों को। जैसे तुम, तुम्हें, तुम्हारी, तुम्हारे, तुम्हारा, यानी ये सब क्या है बेटा, परिवर्तित कर दिया है। लेकिन किसके लिए कहा जा रहा है? तुम के लिए ही कहा जा रहा है। अब अगला है हमारा अविकारी शब्द, यानी क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक, ये सारे हमारे अविकारी शब्द के अंतर्गत आते हैं। यानी अविकारी शब्द क्या होता है? ऐसे शब्द जिनमें लिंग, वचन और कारक के कारणों कारण परिवर्तन नहीं होता है, अविकारी शब्द कहलाते हैं। आपने देखा इनके चार भेद होते हैं, यानी चार चार प्रकार के होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। अब देखिए हमारा अगला हेडिंग है अर्थ के आधार पर। हमारी जो अगली हेडिंग्स है वो अर्थ के आधार पे। अर्थ के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द। सार्थक शब्द क्या होता है? ऐसे शब्द जिनका कोई अर्थ होता होगा वह सार्थक शब्द कहलाते हैं। जैसे देखिए फल, छिलका, यानी सबका ये अर्थ निकल रहा है। अगला हमारा है निरर्थक शब्द। ऐसे शब्द जिनका कोई अर्थ नहीं होता है वो निरर्थक शब्द कहलाते हैं। जैसे हम चाय वाय बोलते हैं तो चाय हमारा सार्थक शब्द है, लेकिन वाय हमारा सार्थक शब्द नहीं, बल्कि वह क्या है, हमारा निरर्थक शब्द है। पानी वाणी, पानी हमारा सार्थक शब्द है, वाणी निरर्थक शब्द है। तो देखिए यहाँ पे है वकड़ी, वल, विलका, ये सब क्या है बेटा, ये हमारे निरर्थक शब्द है। और ये देखिए फल, छिलका, ये क्या है, कमल, ककड़ी, ये सब क्या है, ये जो है ये आपका सार्थक शब्द है।